हेलो फैमिली, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? I hope सब लोग अच्छे से हैं। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो का टॉपिक होने वाला है, आप सबके बहुत से कमेंट्स आ रहे थे, कोई कह रहा था मुझे pregnancy में बहुत ज़्यादा नींद आती है, कोई कहता है मुझे नींद ही नहीं आती है। तो आज मैं इन दोनों के ही जवाब आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ कि pregnancy me jyada sone से या कम सोने से गर्भ में आपके बच्चे पर क्या असर पड़ता है, pregnancy me कितना sona chahiye, कितना नहीं sona chahiye, किस तरीके से sona chahiye, ये सारी बातें इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। क्योंकि जैसे आपको पता है फ्रेंड्स कि गर्भ में बच्चे का विकास केवल आपके खाने पर नहीं, आपके सोने पर भी डिपेंड करता है। इसलिए सोने के सारे टिप्स अभी आपको पता होना चाहिए, सब कुछ सोने की पूरी इंफॉर्मेशन आपको जान लेनी चाहिए। तो वीडियो आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, वीडियो को पूरा देखें, ध्यान से देखें, एक एक बात अच्छे से सुने कान खोल के। और अगर आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए इसी तरीके के मोस्ट हेल्पफुल वीडियो डेली इस चैनल पर देखने के लिए। चलिए आज का वीडियो हम जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, जैसे मैंने आपको बताया कि pregnancy में बच्चे के सही विकास और एक हेल्दी pregnancy के लिए खाना तो बहुत ज्यादा जरूरी है ही, साथ में सोना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। लेकिन आप सब कंफ्यूज रहते हैं क्या कितना sona chahiye, कितना नहीं sona chahiye. Pregnancy me jyada sona क्या अच्छा है या कम सोने से गर्भ में बच्चे को क्या असर पड़ता है। तो टेंशन बिल्कुल नहीं लीजिए, इस वीडियो में आपको इन सारे सवालों के जवाब मिलने वाले हैं। तो फ्रेंड, जानते हैं कि अगर आप pregnancy me jyada सोते हैं तो ज्यादा सोने से गर्भ में बच्चे को क्या-क्या नुकसान होते हैं। तो फ्रेंड, सबसे पहली बात तो जितने टाइम भी आप सोते हैं तो आपका वाटर इंटेक कम हो जाता है, डाइट आपकी कम हो जाती है और आपकी फिजिकल एक्टिविटी भी कम हो जाती है। तो आपको इन वजहों से न्यूट्रिशन इश्यूज हो सकते हैं, मतलब कि आपकी बॉडी को ठीक तरीके से न्यूट्रिशन नहीं मिलेंगे। जब आपकी बॉडी को नहीं मिलेंगे तो गर्भ में बच्चे को कैसे मिलेंगे, जिस वजह से आपको तो प्रॉब्लम झेलनी पड़ेगी। हो सकता है आपको इन वजहों से डायबिटीज, लो ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम झेलनी पड़ सकती है और साथ में आपके ज्यादा सोने से गर्भ में भी बच्चा सुस्त फील करने लगता है। बच्चे के नेचर में सुस्ती के स्वभाव आ सकते हैं, क्योंकि आपको पता है ना कि बच्चे की 70% ट्रेनिंग आपके पेट में ही हो जाती है। तो जैसा आप अपनी pregnancy में करेंगे तो वैसा ही बच्चा सीखेगा। तो अगर आप ज्यादा अपनी pregnancy में सोते हैं तो बच्चा भी वैसे ही जब पैदा होगा ना तो सेम रिजल्ट आपको उसके ऊपर देखने को मिलेगा। अब इससे गर्भ में बच्चे के विकास पर भी फर्क पड़ता है। वो कैसे? क्योंकि इससे बच्चे का वजन नहीं बढ़ेगा। क्योंकि जब आप ज्यादा टाइम तक सोते रहते हैं, दिन में भी रात में भी, तो आप वाटर इंटेक नहीं लेते हैं, डाइट अपनी ठीक से नहीं ले पाते हैं, तो बच्चे को न्यूट्रिशन नहीं मिल पाते हैं, तो जिस वजह से बच्चे के कम वजन होने की समस्या आ सकती है। क्योंकि जब आप ज्यादा देर तक सोती हैं, नो फिजिकल एक्टिविटी, जिससे नो भूख, नो न्यूट्रिशन और जिससे बच्चे का लो वेट हो जाता है। ये तो हुआ ज्यादा sona. आप जानते हैं कम सोने से क्या होता है? तो फ्रेंड्स, pregnancy में कम सोने के मतलब कम नींद आने के काफी सारे रीजंस हो सकते हैं। जैसे कि जो वर्किंग लेडी होती है उन्हें काम का लोड होता है, दुनिया भर का स्ट्रेस हो जाता है, घर में भी जो लेडी रहती हैं उनको भी स्ट्रेस हो जाता है अपनी pregnancy को लेके, या फैमिली में कोई इश्यूज चल रहे होते हैं, तो इन सब का असर आपके हार्मोन्स पर पड़ता है। और जब आपके शरीर में pregnancy के टाइम पे हार्मोन्स ठीक तरीके से नहीं बनेंगे तो ये आपको स्ट्रेस के साथ साथ चिड़चिड़ापन, गुस्सा, मतलब आप बेवजह छोटी-छोटी बातों पर ही गुस्सा करने लगेंगे। अब आप pregnancy में जैसे कि ज्यादा स्ट्रेस, चिड़चिड़ापन, गुस्से की शिकार हैं, ज्यादा गुस्सा करती हैं, तो इन सब से घर में बच्चे पर असर पड़ता है। वो कैसे? क्योंकि बच्चा तो आपसे ही कनेक्टेड है, जो आप pregnancy में करते हैं वो आपका बेबी भी करेगा, वैसे ही बच्चा सीखेगा। आप pregnancy में ज्यादा गुस्सा करेंगे, चिड़चिड़ाएंगे और बहुत ज्यादा टेंशन लेंगे तो घर में बच्चा भी वही सीखेगा और आने के बाद सेम रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा कि बच्चा भी वैसे ही बनेगा, चिड़चिड़ा, गुस्सैल, रोंदू टाइप का बन जाएगा। तो जैसा माँ अपनी pregnancy में करती है वैसे ही बच्चा ट्रेनिंग लेता है। और साथ में pregnancy में ज्यादा गुस्सा, चिड़चिड़ापन की वजह से आपको हाई बीपी की प्रॉब्लम हो सकती है और आपके खाने पीने पर भी असर पड़ता है। वो क्यों? जब गुस्सा चिड़चिड़ापन में रहेंगी तो उस वक्त तो खाना आप खाएंगी नहीं, अपना कभी लंच मिस करेंगी, कभी डिनर मिस करेंगी, कभी ब्रेकफास्ट मिस करेंगी, तो, तो इससे आपके बच्चे की ग्रोथ पर तो फर्क पड़ेगा ही, आपकी pregnancy में भी कॉम्प्लिकेशन आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको इसीलिए pregnancy में ज़्यादा स्ट्रेस नहीं letna chahiye, चिड़चिड़ापन नहीं रखना चाहिए, माइंड में गुस्सा नहीं रखना चाहिए, इन सारी चीज़ों को साइड में रख देना चाहिए जिससे कि आपको अच्छी नींद आए। फालतू का सोचना नहीं चाहिए, क्योंकि जब हम रात में सोने के लिए जाते हैं और कुछ ना कुछ हमारे माइंड में चलता रहता है तो हमें नींद नहीं आती है। इसलिए pregnancy में कम sona या ज़्यादा sona दोनों ही अच्छा नहीं है। चलिए अब जानते हैं pregnancy में आपको कितना sona chahiye. तो फ्रेंड, जैसे कि एक हेल्दी पर्सन को सात से आठ घंटे की नींद लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, लेकिन आप प्रेग्नेंट हैं और pregnancy में आपकी बॉडी काफ़ी सारे कामों में बिजी होती है। इस टाइम आपका ब्लड सर्कुलेशन फास्ट हो जाता है और बच्चे तक न्यूट्रिशन पहुंच रहे होते हैं, फिजिकल हार्मोन्स चेंजेस भी आपकी बॉडी में हो रहे होते हैं, मतलब कि बॉडी आपकी बहुत से कामों में अभी लगी हुई है। तो भाई बॉडी भी थक जाती है, बॉडी को भी थकान महसूस होने लगती है और जब थकान महसूस होती है, बॉडी हमारी सुस्त सी रहने लगती है, तो जिस वजह से नींद में कमी आ जाती है। जब आप रात में सोते हैं तो थकान, बॉडी पेन की वजह से रात में बार-बार आपकी नींद खुलती है, जिस वजह से नींद पूरी नहीं हो पाती है। तो मैं आपको यही सलाह दूंगी कि जब आपकी pregnancy में रात में नींद पूरी ना हो पाए तो आपको दिन में अपनी नींद पूरी करनी चाहिए। जैसे कि कम से कम सात घंटे की नींद आपको अपनी pregnancy में लेना ही चाहिए। तो आप कुछ घंटे रात में सो लीजिए, कुछ घंटे दिन में भी सो सकते हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं। कि आपकी pregnancy में सब कुछ नॉर्मल है, सब ठीक है, फिर भी आप सो रहे हैं, आप बीमार नहीं है भाई, आप प्रेग्नेंट हैं। कुल मिला के जितना इम्पोर्टेंट pregnancy में डॉक्टर को दिखाना, दवाइयाँ लेना, उतना ही इम्पोर्टेंट है pregnancy में sona, ताकि आप ठीक रहें तो आपका बच्चा भी गर्भ में ठीक रहे। तो जब भी आपकी बॉडी आपके कान में आके बोलती है कि अब मुझे sona है, नींद आ रही है, मैं थक रही हूँ, तो आपको अपने टाइम पर सारे काम कर लेनी चाहिए, अपनी डाइट लेनी चाहिए, आपको पानी का इंटेक सही रखना चाहिए। और जब आप सारी चीज़ों से फ्री हो जाते हैं अपनी काम से, छोटे मोटे घर के, तो फिर आपको एक दो घंटे दिन में सो लेना चाहिए। मतलब आपको अपनी बॉडी की सुननी चाहिए। वैसे सबकी बॉडी अलग-अलग होती है और नींद की डिमांड भी सभी बॉडी में अलग-अलग होती है। किसी को छः घंटे की नींद जरूरी है तो किसी को सात घंटे की नींद है। जैसी हमारी बॉडी को हैबिट हो जाती है वैसी ही रहती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा और आपके जो डाउट थे मन में कि pregnancy में ज़्यादा सोने या कम सोने से क्या-क्या होता है, तो आपको वो भी ठीक तरीके से पता चल गया होगा। तो चलिए मिलते हैं आप सबसे अब अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए और ऐसे ही देखते रहिए Reshu's blog YouTube channel daily interesting video के लिए। Bye bye, thank you.